दोस्तों नीला समंदर देखने में बेहद ही खूबसूरत लगता है इसके अंदर की दुनिया बहुत ही विशाल है इस दुनिया में कई जीव रहते हैं इन में से कई बेहद ही छोटे और खूबसूरत हैं तो कई बेहद ही विशाल और खतरनाक हैं ये चाहे मगरमचों या फिर शार्क वेल या फिर पिराना आपने खतरनाक शार्क या पिराना मश्लियों के बारे में तो सुनाई होगा जो बेहद ही खतरनाक होती हैं दरासल पानी के अंदर कई ऐसी मश्लियां हैं जो ना सिर्फ आपके लिए जान लेवा हो सकती है बलकि यह मचलिया आदमी तक को खा जाती हैं। तो आज हम आपको कुछ ऐसे ही पानी की मॉंस्टर्स के बारे बताएंगे जो बेहद ही खतरनाक होती है। दोस्तो यह मचली दुनिया की अध्यन दुरलब मचलियों में से एक है और बहुत ही खतरनाक होती है। कई जगा इन्हें पेसू भी कहा जाता है। बता दें किस मचली के मुँ में जो दात हैं हूबहू इंसानों की तरह होते हैं। पूरी तरह से विक्सित एक पेसू मचली करीब 4 फिट लंबी होती है। यह ब्राजील के अलावा पैरिस, सकेंडीनेविया और ओशीनिया में पाई जाती है। हारांकि इन जगाओं के अलावा भी कई नदियों में इसके मिलने की खबरे आती रही है। नटक्रेकर मचली जिन छेत्रों में पाई जाती हैं, वहाँ तैराकों को जाने से प्रतिबंदित कर दिया जाता है। नमबर टू शार्क दोस्तों शार्क मचली का नाम सुनता ही उसके खूंकार जबड़े हमारे सामने आ जाते हैं। आपको बता दें, आज तक शार्क के काटने से काफी मौते हुई हैं। हर साल शार्क से काटे जाने की लगबग 50 घटनाएं रिकॉर्ड की जाती हैं। जिसमें सिर्फ 10 प्रतिसत ही जानलेवा साबित होती हैं। इनके दाख किसी आरी जैसे पैने होते हैं। दोस्त उस प्रकार की मचलियां अफ्रीकी देश में पाई जाती हैं। इस देश की कॉंगो नदी में या मचली ऐसी जगा पर मिलती हैं जिस जगा पर बहुत ही कम लोग पहुंसते हैं। या मचलियां पिराना से जुड़े होने के चलते पानी में मगर मच को भी आसानी से खा जाती हैं। या मचलियां इनसान का भी शिकार करने में माहिर होती हैं। इनके दाख धारदार और लंबे होते हैं। और इनका वजन साड़े चार सु किलो से भी अधिक होता है। दोस्तो समचली की लंबाई साथ फिट से बीस फिट तक होती है। इनको कम ही लोग देख पाते हैं, साथ ही यहां मचली समंध की गहराईयों में पाई जाती हैं। और यहां बेहद ही खतरनाक मानी जाती हैं। यहां नेट में भी नहीं पकड़ी जाती हैं। इनके फस जाने की स्तिती में फिशर मैन इनको मार देते हैं। इनका भार 317 किलो तक पाया गया है। दुनिया की सबसे खतरनाक मचली मानी जाती है तीमन फिश। या बड़े से बड़े जीवों को भी निगल जाती है या अफरीका की कॉंगो रीवर में पाई जाती है दोस्तों या मशलियां अमेरिका की लैक चैंपलेन में पाई जाती है इनका अस्तित वो बेहद ही पुराना है इनका मुँ एक मगरमच की तरह होता है अब अमेरिका के अंदर मशली को क्रोकोडाल गार के नाम से भी पहचाना जाता है इसका भार 136 किलो तक होता है दोस्तों अस्टेले की बीजबन नदी में इस मशली को देखा जा सकता है अब इसकी खास बात या होती है कि या मशली अपना सेक्स बदल सकती है बहुत सारी मादा मशलीों के बीच में एक नर ग्रूपर होता है जब वह नर इनके समू से हटता है तो समू के सबसे बड़ी मशली अपने सेक्स को चेंज करके नर बन जाती है या मशली रोप में पाई जाती है नम्म नाइन पिराना दोस्तों पिराना मशली को भी आदम खोर्चियों में शुमार किया जाता है। कहते हैं कि 30 सेकंड के अंदर ये मशली इंसानों की हड़ी तक चबा सकती है। पिराना मशली के आदम पर अटेक करने की सबसे अधी खटना एमाजोन नदी में सामने आई है। करें के लिए हमारे चैनल को सबस्ट्राइब जरूर करें।